हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं हूं पुष्पा और आप देख रहे हैं PK स्वादिष्ट व्यंजन एंड Vlogs. तो आज हम cookies का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करेंगे जो बहुत ही टेस्टी टेस्टी बनता है। तो कुछ इस तरीके से बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही इजी तरीका है बनाना और बहुत ही हेल्दी बनता है। तो आज हम nankhatai cookies का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करते हैं। तो चलिए बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ देखिए हम ले लिए हैं 100 ग्राम जितना घी है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मेल्ट कर लेना है। और जब ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगा ना तो बहुत ही अच्छे से हमारा cookies बनकर तैयार होगा। तो देखिए यहाँ पर घी है जो मेल्ट हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे। ये 100 ग्राम जितना पिसी हुई चीनी है, इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। 2-3 मिनट तक हमें एक ही डायरेक्शन में इसे चलाते रहना है। देखिए कुछ इस तरीके से हो जाए। अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे, जिससे हमारा cookies बहुत ही खस्ता और करारा बनकर तैयार होगा। तो इसको भी हमें अच्छे से इसमें चला लेना है, मिक्स कर लेना है। अब हम यहाँ पे डालेंगे suji, जिसे हम रावा बोलते हैं। ये 100 ग्राम जितना है, इसका मात्रा 100 ग्राम है। अब हम यहाँ पर ले लेते हैं बेसन, जिसका मात्रा है 100 ग्राम से कम, यानी कि 80 ग्राम जितना होगा। और यहाँ पर हम उसी कटोरी से सारे मेजरमेंट किए हैं, मैदा लिए हैं जिसका मात्रा है 80 ग्राम और कुटी हुई इलायची। आप इलायची पाउडर भी ले सकते हैं। एक ही कटोरी से सारे चीज़ों का मेजरमेंट हम किए हैं। suji का मात्रा थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। देखिए प्रॉपर तरीके से हमें सभी मिश्रणों को मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमें मिक्स कर, करना है ताकि ये प्रॉपर एक डो के रूप में हो जाए। देखिए मुट्ठी बांधने पे पर अगर ये बंधने लगेगा तो समझ जाइए कि तैयार है। देखिए बन रहा है ना, थोड़ा सा और हमें इसको मिक्स करने की ज़रूरत है। थोड़ी देर और हम इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे।
देखिए ये मिक्स हो गया है। पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख दिए थे। अब इस तरीके से ये फूल गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको हम छोटा छोटा बॉल बनाएंगे कुछ इस तरीके से। तो एक हम चम्मच ले लिए हैं, उसी से हमको अनुमान मिल जाएगा कि कितना लेना है। ऐसे बड़ा छोटा बन जाएगा। तो आप बड़ा भी बना सकते हैं, छोटा भी। हम मीडियम साइज का बना रहे हैं। देखिए ऐसे हमें शेप्स गोल गोल कर लेना है और सारे को हमें इसी तरीके से बना लेना है। बहुत इजी है बनाना। तो फेस्टिवल आ रहा है, दशहरा है, दीपावली आ रहा है, तो इस मौके पर आप बनाकर स्टोर करके एक महीने तक इसको रख सकते हैं। बहुत ही इजी है बनाना और बहुत ही महंगे दामों में जो मार्केट में मिलता है ना, उससे कम पैसे में, कम खर्च में घर पे ही बन जाएगा और हेल्दी बनेगा। देखिए सारा हमें ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेना है। तो अगर फ्रेंड्स मेरे चैनल पे नए हैं तो please like share and subscribe कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप लोग के पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। और हो सके तो फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि मैं मोटिवेट होकर एक से एक नई वीडियो आप लोग के साथ लेकर हम आए। तो देखिए सारा हमारा बन गया है। ये 500 ग्राम से भी ज़्यादा cookies बनकर तैयार होगा। तो एक हम केक बेक करने वाला ले लिए हैं और उसमें हम बटर पेपर लगा लिए हैं। उस पर थोड़ा सा हम बटर लगा लिए हैं और बटर लगाने के बाद क्या किए हैं कि एक एक करके इसको हम रख देंगे। अब हम थोड़ा सा पिस्ता लेके इसे हम गार्निश कर लेते हैं। इसी स्टेज में हमें पिस्ता से गार्निश करना है ताकि पिस्ता बिस्किट के साथ चिपक जाए, अच्छे से बेक हो जाए। अब हम यहाँ गैस को प्रीहीट होने के लिए गैस पर कढ़ाई रख लिए हैं और एक स्टैंड रख लिए हैं और नमक डाल दिए हैं। नमक डालने से ये होता है ना कि बर्तन ख़राब नहीं होता है और अच्छे से बेक होता है। देखिए यहाँ पर हम रख रहे हैं, बट यहाँ पर मुझे लगा कि ये बिस्किट थोड़ा ज़्यादा इसमें हम रख दिए हैं तो हम चार पांच इसमें से निकाल लिए, दूसरा बार में बेक कर लेंगे अच्छे से। देखिए तो इस तरीके से हमारा nankhatai बेक हुआ है। लगभग 35 मिनट जितना एकदम लो फ्लेम पे पकने के लिए रखे थे।
तीस से पैंतीस मिनट में ये बेक हो जाता है। देखिए ये हो चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए अब हम दिखा रहे हैं आपको, और जो बचा हुआ है उसे भी हम बेक कर लेंगे। चाहे तो आप इसे ओवन में भी बेक कर सकते हैं और नहीं तो कढ़ाई में भी। तो हम यहाँ पे कढ़ाई में ही बेक किए हैं। तो आप अगर बड़ा कुकर है तो कुकर में भी आप रख सकते हैं और रख कर बेक कर सकते हैं। तो जो बचा हुआ है उसे भी हम फिर से बेक कर लेंगे। देखिए ऐसे तीन बार मुझे लगा था बेक करने में, क्योंकि ये छोटा है ना, केक टिन है जो छोटा है, बड़ा रहने पर दो बार या एक बार में ही बेक हो सकता है। देखिए फिर से हम इसको ऐसे ही रख दिए हैं, प्री हीट हो चुका था। देखिए यहाँ पर बेक हो चुका है। इसको भी हम क्या करेंगे, निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, देख रहे हैं यहाँ पर चेक कर रहे थे कि हुआ है कि नहीं, तो प्रॉपर एकदम से बेक हो गया है। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगता है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मेरे बताए गए अनुसार से एक बार आप cookies ज़रूर बनाइएगा, आपके बच्चे खाकर एकदम से खुश हो जाएंगे। आप बच्चे को टिफ़िन बॉक्स में भी दो चार दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है, घर का बना हुआ शुद्ध है, तो मार्केट से तो अच्छा घर पे बनेगा ही। देखिए पीछे से दिखाए ना, एकदम से करारा और क्रिस्पी बना है, बहुत ही टेस्टी टेस्टी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.